इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं अरहसागर गुरु भक्त परिवार।
जो अपने जीवन को समझ लेता है, जीवन के सार को जान लेता है, वही अन्यत्र भावना का भाने का सार समझ सकता है। यह अन्यत्र भावना भाने के लिए तीर्थंकर भगवंतों ने भी भाया, उनने हमें परामर्श दिया है, उन्होंने हमको बताया है कि यदि तुम संसार से मुक्ति पाना चाहते हो, कर्मों के बंधन से छूट चाहते हो, तो बस तुम्हें कुछ नहीं करना है, अपनी आत्मा का चिंतन करना है। इस आत्मा का चिंतन, संसार की असारता का चिंतन, देह से विदेह बनने का चिंतन, जड़ से चेतन का चिंतन वही कर सकता है जिसको भेद विज्ञान हो जाता है। भेद विज्ञान वही कर पाता है कि उसके जीवन में ये चार सवाल होना चाहिए। वह चार सवाल हैं, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, मेरा क्या है। विचार करो, सबसे पहले प्रश्न अपने आप से पूछो, सवाल करो कि मैं कौन हूँ। तुम्हारे अंदर से उत्तर आएगा, मैं पंकज जैन, मैं प्रशांत जैन, मैं अनुराग जैन, मैं अर्पण जैन, मैं मायावती, मैं सुलोचना बाई। यही ना उत्तर आएगा। ये नाम तुम्हारा कब से है? जब से तुम्हारा जन्म हुआ है। ये नाम कब तक चलेगा? जब तक तुम्हारी देह चिता में नहीं बदलेगी। कब तक रहेगा? थोड़ा और चलेगा कि सामने वाला बहुत अच्छा था, बहुत बढ़िया जीवन जी रहा था, थोड़ा पूजन पाठ भी करता था, प्रवचन में भी बैठता था, कभी कभार आहार दान भी देता था। ये कब तक चलेगा नाम? जब तक तुम्हारा जीवन है और जीवन के कुछ वर्षों तक तुम्हारा नाम रहेगा। ये नाम तुम्हारा नहीं है, तुम अनाम हो, अरूपी हो, अखंड अनुरूपी हो। इस स्वरूप की जिसको पहचान हो जाती है उसके अंदर से आता है मैं कौन हूं? सोहम। मैं कौन हूं? उत्तर आने चाहिए सोहम। सोहम नहीं, अहम हूं। मैं एक आत्म स्वरूपी हूं, आत्मा हूं, चेतन आत्मा हूं। इसका अनुभव करना, मैं कौन हूं, तो उत्तर आए मैं सोहम।
मैं वह हूं जो तीर्थंकर भगवंतों की आत्मा है। इसलिए कहा गया है, आचार्य कुंद कुंद देव कहते हैं, सुध परिचिदानुभूदा सब बस विकाम भोग बंद कहा, ए तस्वलंबो नवरी बिहत। इस प्राणी ने संसार में ना जाने कितने परिचय किए हैं, कितनी बार भोगों को भोगा है, अनुभव में आया है, लेकिन आज तक तुम्हें तृप्ति मिली? कभी नहीं मिली। मैं कौन हूं और मेरा क्या है? क्या है मेरा? तुम कहोगे मेरे पास मकान है, मेरे पास दुकान है, मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास घोड़ा है, मेरे पास परिजन है, मेरे पास संपत्ति है, मेरे पास वैभव है। ये तुम्हारा है। यही भ्रम तुम्हारे लिए संसार में भटका रहा है। इस भ्रम से ऊपर निकलो और सोचो, विचार करो कि मेरा क्या है। अंदर से उत्तर आएगा, मेरी एकमात्र आत्मा शाश्वत है। इस आत्मा की पहचान करने के लिए भिन्न भावना भाने की आवश्यकता है। इस भिन्न भावना को वही भा सकता है जो आत्मा के स्तर से ऊपर उठ गया हो। इस आत्मा के स्तर से जब तक तुम ऊपर नहीं उठोगे तो तुम्हें आत्मा का अनुभव भी नहीं आएगा। मेरा क्या है? बस संसार की जो तुम्हें दिखाई दे रहा है वस्तु, पदार्थ, पदार्थन भोग, उसमें तुम्हारा मन लगा हुआ है। ये तुम्हारा नहीं है, ये तो नाशवान है, क्षणभंगुर है, आज है कल रहे, कोई भरोसा नहीं। इस भरोसे को मत, इस भरोसे में मत रहना कि जो हमने पाया है वह मेरा हो गया। तुम्हारा हो सकता है पर तुम्हारा नहीं है। तुम्हारे साथ जा सकता है पर तुम्हारे साथ रह सकता है पर तुम्हारे साथ नहीं जा सकता है। यही अन्यत्र भावना है। इस अन्यत्र भावना, भेद विज्ञान की अनुभूति ही अन्यत्र भावना का परिणाम है कि जो भेद विज्ञान कर लेता है, आत्मा अलग, शरीर अलग। इस भेद विज्ञान को चर्म की आंखों से नहीं किया जा सकता है। इसके लिए तो तुम्हारी ज्ञान की दृष्टि होना चाहिए, मर्म की आंख की, मर्म की आंख होना चाहिए, जो मर्म की आंख रूप पर नहीं स्वरूप पर टिकती है। रूप देखने के लिए तो हमें दो आंखें दी हैं, पर आत्मा के स्वरूप को देखने के लिए मात्र एक आंख पर्याप्त है, जिसको बोलते हैं मर्म। कहते जीवन के मर्म को जानो।
जीवन के मर्म को जानने वाला व्यक्ति फिर संसार में इन चर्म चक्षुओं से नहीं देखता है, वह जीवन के जीवन के से ऊपर उठ करके मर्म की आंखों से अपने स्वरूप का प्रतिपात करता है। तीर्थंकर भगवंतों ने तो यही किया है। उनको संसार शरीर भोग निर्विण्णा, संसार शरीर भोग से निर्विण्ण यानी ऊपर उठ गए। राग में उनको रास नहीं आया, वैराग में उनका जीवन निहाल हो गया। इस वैराग को पाना चाहते हो, वैराग्यमय जीवन को जीना चाहते हो, अन्यत्र भावना के स्वरूप को समझो। मैं कौन हूं, ये सवाल नित्य हमें अपने मन से करना चाहिए। फिर मेरा क्या है? जो तुमने जोड़ा वह तुम्हारा है क्या? बोलो। जिस दिन तुम्हारी सांस रुकी रुकेगी उस दिन तुम्हें दफना दिया जाएगा। फिर तुम्हारा कहाँ गया? संत कहते हैं जितना तुमने बाहर से जोड़ा है वो तुम्हारा नहीं है, तुम्हारा हो भी नहीं सकता चाहे करके भी। जिस दिन तुम्हारी दृष्टि आत्मा पर टिक जाएगी, सारा बाहर का क्षण भंगुर जीवन नाशवान तुम्हें दिखने लगेगा। इस नाशवान की पहचान करो, अविनश्वर को पाने का उद्यम करो। इस नाशवान में हमने ना जाने कितने जन्म कमा दिए, ना जाने कितनी श्वासें खपा दी, और आज तक मुझे कुछ लाभ नहीं हुआ है। इस लाभ को वही प्राप्त कर सकता है जो नाशवान में अविनश्वर की दृष्टि रखता हो। नाशवान में हमें दुख संताप होता है, लेकिन संत कहते हैं जो शाश्वत है उसको पाओगे, तुम्हारा जीवन धन्य हो जाएगा। आप चाहते हो जीवन को परमार्थ से जोड़ें? हाँ महाराज, आप कैसी बात करते हो, जीवन को परमार्थ से नहीं जोड़े होते तो यहाँ पर सौ दो सौ लोग बैठे भी नहीं होते। ये तो तुम्हारा ऊपर का धर्म है, ये धर्म का ढोंग है, धर्म नहीं धर्म का ढोंग है। ओम, ये तुम्हारा ढोंग इसलिए मैं कह रहा हूं, यदि तुम्हें जीवन में जब दर्शन करते करते आत्मा का दिग्दर्शन होने लग रहे तो समझ लेना कि मेरा जीवन धन्य हो गया, मंदिर आना सार्थक हो गया। अभी तुम मंदिर आते जरूर हो, पर सौ चिंताएं घर की लेकर के आते। दूध वाला आ गया होगा, सब्जी वाला निकल रहा होगा, नल आ गया होगा नगर पालिका का, पानी भरना है, लाइट गोल हो गई तो पानी चला जाएगा। ध्यान रखना, जीवन तुम्हारा बर्बाद हो रहा है, इस पर तुम्हारी दृष्टि है क्या? दृष्टि रखो आत्मा पर, अपने आत्मा के हित के ऊपर दृष्टि रखो। कल्याण किस मार्ग में है ये बात ध्यान में रखो। कल्याण की बात सुनने में अच्छी लगती, पर चलने में कौन कितना चल पा रहा है? बोलो।
एक बार किसी बालक से कहा, युवा से, भैया तुम धर्म किया करो, तो बोलता उम्र कहाँ है धर्म करने की, अभी अभी तो बचपना है, खेलने कूदने के दिन है। अरे भाई धर्म किया करो, तो सामने वाला उत्तर देता है कि अभी उम्र कहाँ है धर्म करने की। और किसी वृद्ध से कहा कि भैया धर्म किया करो, बोले उम्र कहाँ बची धर्म करने की, उम्र कहाँ बची धर्म करने की। बंधु अभी तुम्हें हंसी आ रही है। बालपने में ज्ञान न लहो, तरुण समय तरुणी रत रहो, अर्ध मृतक बूढ़ापन समो, कैसे रूप लखे आपनो। यह वृद्ध अवस्था में व्यक्ति अपने रूप और स्वरूप को नहीं पहचान पाता है। पैर लड़खड़ाते हैं, गर्दन हिलती है, लाड़ बहती है, तो धर्म कैसे होगा? इसलिए धर्म करना चाहते हो तो बचपन से करो, तो बचपन भी तुम्हारा बेहतर निकलेगा। और धर्म बचपन में नहीं कर पाए तो जो धर्म बचपन में नहीं कर पाएगा उसका भी बचपन बिगड़ा हुआ निकलेगा। आप अपने वृद्ध अवस्था को सही तरीके से आगे बढ़ाना चाहते हो तो बचपन से ही धर्म के संस्कार हमारी पीढ़ी में आना चाहिए। और धर्म के संस्कार यदि हमने आने वाली पीढ़ी को नहीं दिए तो समझ लेना तुम्हारा जीवन तो जैसा निकला सो निकल गया, आने वाली पीढ़ी तुम्हारे नाम पर रोएगी कि हमारे पूर्वज मुझे विरासत में कुछ दे करके नहीं गए। तो धर्म के संस्कार कैसे आए? तो इन बारह भावनाओं का चिंतन करो। मैं कौन हूं, मेरा क्या, जो दिख रहा है इस चर्म चक्षुओं से कुछ भी मेरा नहीं है। और तीसरी बात, मैं क्या कर रहा हूं? बोलो। चार संज्ञाओं में तो मेरा जीवन बीत गया, पांच पापों में तो मेरा जीवन सिमट गया। बोलो हाँ जी बोलो या ना जी बोलो जी, दिल्ली वालों। हाँ जी, क्या कर रहे हो? आहार भय मैथुन परिग्रह, इन चार संज्ञाओं में मैंने पूरा जीवन बर्बाद कर दिया। मेरे श्रृंगारों में मेरा जीवन घुल जाता है। श्रृंगार करते करते सुबह से शाम हो जाती है और जीवन का आनंद लेने का समय नहीं है। आत्मा के स्वरूप की पहचान करो, आत्मा को जानो कि मैं क्या कर रहा हूं। तुम जो कर रहे हो क्या सही कर रहे हो, अपने मन से पूछो। सुबह से जब उठते हो तो प्रश्न करो कि मैं कौन हूं, उत्तर आना चाहिए, मैं एक आत्मा, शाश्वत आत्मा हूं। दूसरा प्रश्न करो थोड़ी देर बाद, मेरा क्या है? जब मैंने आंख खोली तो सब अपना दिख रहा है, जब मैं सो रहा था तो कुछ भी मेरा नहीं था। था किसी का अपना? नींद में आप सबको क्या होश रहता है कि मेरा मकान है, ये मेरी पत्नी है, ये मेरे बच्चे बाजू में सो रहे मेरे हैं, ये घर मैंने अरमानों से बनाया है, मेरा है। आपको होश रहता है कि मेरा क्या है? अरे जब तुम्हारा शरीर तो का तुम्हें पता नहीं होता है तो भिन्न रूप से दिखने वाली सारी चीजें तुम्हारी अपनी कैसे हो सकती है? जहां देह अपनी नहीं तहां ना अपना कोई, घर संपत्ति पर प्रकट हैं पर हैं परिजन तो। इस संसार में जहां देह अपनी नहीं, जहां शरीर भी हमारा नहीं है, तो परिवारजन मेरे कैसे हो सकते हैं? मकान दुकान व्यापार मेरा कैसे हो सकता है? बड़े अध्यात्म की बात है, गहराई की बात है। आचार्य कुंद कुंदेव से यदि आप पूछने जाओगे तो वो तो यही कहेंगे तुमसे, आप जैसे मूर्खों के लिए। राजा भोज ने क्या, ए, अष्टावक्र ने क्या कहा था, मैं नहीं कह रहा हूं। ये चमारों की सभा है। अरे सभा तो ज्ञानियों की होती है, और राजा भोज के लिए क्या बना दिया? मूर्खी तो हो जो संसार के गोरख धंधे में फंसे हो, पंचेंद्रिय के विषयों में जीवन को उलझा करके रखा है, पंचेंद्रिय के विषयों में तुम्हें अच्छा लग रहा है जो खली और भूस की तरह है। आज है कल तुम अशक्त हो जाओ, बीमार हो जाओ तो उनसे तुम्हें विरक्ति होने लगेगी। संसार में कुछ नहीं है अपना, कुछ मेरा नहीं है, ये तो सब निस्सार है। ये मन से विचार आएगा, अरे पहले चेत जाओ, वहां तक जाने की नौबत ना आए। इस शरीर तुम्हें मिला है भोगों को भोगने के लिए नहीं, भोगों से विरक्ति पाने के लिए मिला है। तीर्थंकर भगवंतों को संसार में यदि अच्छा लगता तो क्यों त्यागते संसार को? उनने भी भोगा है, ऐसी बात नहीं। ये तो बात की चीजें होती हैं जो संसार विषय सुख होता, तीर्थंकर क्यों त्यागे? इस संसार के भोगों से विरक्ति तुम्हें पाना चाहिए। तो जब शरीर तुम्हारा नहीं है तो अपना इस संसार में कैसे कोई हो सकता है? एक रोम पर भी भरोसा नहीं है। बाल यदि टूट जाता है, उखड़ जाता है, तो वहीं पर फुंसी और बहुत बड़ा फोड़ा भी बन जाता है। तो किस पर विश्वास करूं? है तुम्हारे पास कोई विश्वास करने योग्य? भाई भाई के बीच में खाई है, देवरानी जेठानी में बहुत बेमनस्ता चलती है, राग द्वेष विद्वेष जो जीवन में चल रहा है, इससे संसार बढ़ेगा, संसार घटेगा नहीं। तन से राग मत करो, तन से तो बीत रागता की मूर्ति बनाने का पुरुषार्थ करो। तो जहां देह अपनी नहीं तहां ना अपना कोई। घर संपत्ति, घर जो तुमने बनाया है, जो मकान तुमने बड़े अरमानों से संजोया है, पूरी ताकत लगा दी, बंगला बना दिया, कोठी बना दिया, लेकिन क्या तुम्हारा है वो? क्या मेरा है? कुछ भी नहीं हमारा। और क्या करना चाहिए मुझे? अंतिम बात, क्या मैं कर रहा हूं और क्या मुझे करना चाहिए? अब मुझे इस संसार की गोरख धंधों में नहीं फंसना है। अब हमें जीवन के अंतिम पड़ाव पर जाकर के संन्यास को धारण करना है, जिससे हमारी आत्मा का उद्धार हो। इस मोक्ष मार्ग को प्रशस्त करना है जीवन में उतार करके, जिससे हमारा मोह मार्ग घटेगा और मोक्ष मार्ग प्रशस्त होगा। अब मुझे क्या करना है? जीवन के अंतिम पड़ाव पर पहुंच करके हमारे लिए धर्म की आराधना करना है, आत्मा के स्वरूप की पहचान करना है, आत्मा के रूप को जानना है। और यदि इस पड़ाव पर नहीं जान पाए, नहीं कर पाए, तो समझ लेना कि तुम्हारा जीवन यूं ही समाप्त हो गया। कहा गया है, यूं ही आता गया, यूं ही जाता गया, यूं ही आता गया, यूं ही जाता गया, लाख चक्कर चौरासी के तू खाता गया, यह मानव जीवन यूं ही तू जन्म हीरा गमाता गया। ये तुम्हारा जीवन हीरे से कम नहीं है। हीरे का तो कोई मूल्य होता है, पर जीवन अनमोल होता है। आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर महाराज कहते हैं, हम जैसे शिष्यों को कहते हैं कि हीरे का तो मूल्य हो सकता है, पर ऐसे जीवन, इस नर रत्न का अन-, कोई मूल्य नहीं, यह तो अनमोल है। पूरी संपत्ति चक्रवर्ती की लगा दो तो इस अनमोल जीवन रत्न को खरीदा नहीं जा सकता है। पदार्थों का मूल्य हो सकता है, पर आत्मा तो अनमोल है, अनोखी है, अखंड अरूपी है। इस आत्मा के स्वरूप को समझो बंधुओं, आप सबका समय होने जा रहा है। ये भिन्न भावना हमारे जीवन की भिन्नता को बतलाती है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे अरहसागर गुरु भक्त परिवार।